mayasarover 17। जंगल में प्रवेश करने वाले दो विचित्र मनुष्यों ने नाटी जाति की बस्ती की ओर विस्मयपूर्वक देखा। इसके उपरांत उनमें से एक ने अपने म्यान से तलवार निकाली और दूसरे से कहा, भाई सर्पनख, लगता है उस बस्ती को कोई दुश्मन घेर कर उजाड़ रहे हैं। उसने घोड़े पर खड़ा होकर उछलकर पकड़ में आने वाली डाल पकड़कर लटकते हुए बस्ती की ओर देख कर बोला, भाई, यह तो बड़ा ही आश्चर्यजनक प्रतीत हो रहा है। एक भयंकर नरवानर और एक साधारण आदमी दोनों मिलकर नाटे लोगों का सर्वनाश कर रहे हैं। हम दोनों इस अत्याचार को देखते हुए कैसे चुप रह सकते हैं? ऐसी बात है तब तो उस नरवानर तथा उस आदमी को भी प्राणों के साथ बंदी बनाने की नितांत आवश्यकता है। उस आदमी के द्वारा हमारे खोए हुए साथी का शायद पता लग जाए। भाई सर्पनख, मैं इस नरवानर के साथ झूझ पड़ूंगा, तुम उस जबरदस्त मानव को पकड़कर बंदी बनाओ। इन शब्दों के साथ सर्पस्वर ने अपने घोड़े को नरवानर की ओर दौड़ाया। सर्पनख ने कमलनालों के रस्से को उठाया, उसके फंदे को कृपाणजित के कंठ की ओर फेंकते हुए चिल्ला उठा, mayasarover की जय। विचित्र घोड़ों पर आकर अचानक हमला करने वाले सर्पनख तथा सर्पस्वर को देख नाटी जाति के लोग और कृपाणजित भी चकित हो जड़वत हो गए। सर्पनख के द्वारा फेंका गया कमलनालों का रस्सा कृपाणजित के कंठ में लिपट गया। उसका फंदा कृपाणजित के कंठ को कसने ही जा रहा था कि वह चीख उठा, महाशय, मुझे मत मारो। तुम जैसा एक व्यक्ति को मैंने देखा है और उसकी बड़ी मदद भी की। ये बातें सुन सर्पनख विस्मय में आकर बोला, इसका मतलब है कि तुम मकरकेतु को जानते हो। वह तो बहुत ही बड़ा योद्धा है। तुम जल्दी बताओ, मकरकेतु इस वक्त कहाँ पर है? यदि तुमने भागने की कोशिश की तो यह फंदा तुम्हारे लिए काल का पाश बन जाएगा, समझे? कृपाणजित ने कहा, महाशय, मैं यह नहीं जानता कि अब मकरकेतु कहाँ पर है, परंतु आप लोगों को देखने बाद सारी हालत अब मेरी समझ में आ रही है। थोड़े दिन पूर्व अमरावती नगर का निवासी जयशील तथा उसके एक कापालिक मित्र ने मिलकर मकरकेतु को इस जंगल में नाना प्रकार से सताया था। यह बात मैंने जंगल के निवासियों द्वारा पता चला। सर्पनख ने कहा, बेकार की बातें सुनाकर हमारा वक्त बर्बाद क्यों करते हो? कृपाणजित ने अपनी जान बचाने के लिए झूठ मूठ कह दिया था कि वह मकरकेतु को जानता है, मगर वास्तव में उसने मकरकेतु को कभी देखा तक न था। वहाँ के जंगलियों द्वारा उसने मकरकेतु के बारे में थोड़ा बहुत सुन रखा था।
शंकर सिंह ने कहा, आप इस दुष्ट के साथ बातचीत करते हुए यह बात बिल्कुल भूल गए कि आपके साथी के साथ क्या बीत रहा है। हे योद्धा जी, तुम्हारा भाई और नरवानर उन घनी झाड़ियों की ओर चले गए हैं। जलाश्व दूसरी ओर दौड़कर चला गया। वह नरवानर इस दुष्ट कृपाणजित का पालतू जानवर है। वह इसके आदेश के बिना ही इसके मन की बातों को भांप कर इसकी आज्ञाओं का पालन करता है। इसी ने संभवतः इस नरवानर को संकेतों द्वारा आदेश दिया होगा कि आपके भाई की गर्दन पकड़कर उठा करके कंधे पर डाल जंगल में भाग जावे। तब उसने रस्सी को शंकर सिंह के हाथ देकर बोला, इस दुष्ट को भागने से रोकने की जिम्मेदारी तुम्हारी है। मैं अभी उस नरवानर का वध करके अपने छोटे भाई को छुड़ा लाऊंगा। इन शब्दों के साथ जलाश्व को हंकार तेजी के साथ नाटी जाति की बस्ती में उठने वाले धुएं को जयशील और सिद्ध साधक ने देखा। साथ ही कृपाणजित तथा नरवानर के साथ शंकर सिंह के अनुचरों के लड़ने का कोलाहल भी सुना। इसका कारण जानने के लिए जयशील ने नाटी जाति के सेनापति को भेजा। नाटी जाति का सेनापति अपने दो अनुचरों के साथ पहाड़ पर पहुंचा और वहां से उसने शंकर सिंह की बस्ती को देखा। उस वक्त सारी झोंपड़ियां जल रही थी। कृपाणजित तथा नरवानर नाटी जाति के लोगों पर हमला करके उन्हें सता रहे हैं। और उसने वो दोनों विचित्र घोड़ों को और विचित्र व्यक्तियों को भी देखा। सारी घटनाएं देखकर वो बहुत खुश हुआ। अप, अपने साथियों से कहा, शंकर सिंह की सेना को नाश करने का यही एक अच्छा अवसर है। मैं अभी जाकर रानी को यह समाचार दूंगा। तुम दोनों यही रहो, बोलकर वह बस्ती की ओर दौड़ पड़ा। नाटी जाति के सेनापति ने शंकर सिंह की बस्ती का वृत्तांत सुनाया। इस पर सिद्ध साधक अपना शूल उठाकर उछल पड़ा और बोला, जय महाकाल की। जयशील, अब समझ लो कि हमारा कार्य संपन्न हो गया है। इससे जरा भी संदेह नहीं है कि उन विचित्र घोड़ों पर आए हुए लोग जलाग्रह के मकरकेतु के दल के जरूरी होंगे। मकरकेतु आंख बचाकर भाग गया है। अब इन दोनों को बंदी बनाकर साम दाम उपायों के द्वारा हम माया सरोवेश्वर की जगह का पता लगा सकते हैं। इसके बाद राजा कनकाक्ष के बच्चे कांचन वर्मा तथा कांचनमाला को मिनटों में मुक्त कर सकते हैं। जयशील ने नाटी जाति के सेनापति की ओर मुड़कर कहा, सेनापति, तुम्हें अपने कुछ सैनिकों को साथ ले हमारे साथ चलना होगा। महानुभाव, मैं आपसे ऐसे ही आदेश पाने की प्रतीक्षा में था।
इसके बाद सब लोग मिलकर टीले के ओर बढ़े। थोड़ी दूर जाने पर उन्हें दाईं तरफ से जंगल में भयंकर गर्जन सुनाई दी। सब लोगों ने विस्मय में आकर उस दिशा की ओर देखा। नरवानर पेड़ों के नीचे रेंगते दिखाई दिया। उसके कंधे पर विचित्र पोशाक पहना एक विचित्र आदमी अचल पड़ा दिखाई दिया। तभी सर्पनख तेजी के साथ उस ओर बढ़ते चिल्ला उठा, सर्पस्वर, तुम कहाँ हो? सर्पस्वर, बोलते क्यों नहीं हो भाई? जयशील ने झट से हाथ उठाकर सबको सावधान करते हुए कहा, तुम सब लोग छिप जाओ, किसी भी उपाय से सही। हमें इस आदमी को बंदी बनाना होगा। कहानी और है।